हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग पढ़ेंगे being good and doing good, अच्छा बनना और अच्छा करना। तो नीचे कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, पहले उससे हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। We meet many people every day, हम लोग रोज़ कई लोगों से मिलते हैं। We like some of them more than the others, हम उनमें से कुछ को दूसरे की तुलना में थोड़ा अधिक पसंद करते हैं। Why do we like some people, हम लोग उन कुछ लोगों को क्यों पसंद करते हैं। How do some children turn out to be very well behaved, कुछ बच्चे बहुत अच्छे व्यवहार वाले होते हैं, ऐसा क्यों? Would you like to be liked by all, क्या आप सभी को पसंद आना पसंद करेंगे? तो इसका एक ही जवाब है, वो है शिष्टाचार। अगर आप वेल मैनर्ड रहेंगे तो कोई भी आपको पसंद करेगा, इसलिए सबों को वेल मैनर्ड यानी हमेशा शिष्टाचार में रहना चाहिए। चलिए अब हम लोग आगे देखते हैं। BEING GOOD, अच्छा बनना। It is necessary for all of us to be well mannered, यह हम सभी के लिए आवश्यक है कि हम शिष्टाचार में रहें। Let us see the good habits that make us well mannered, आइए हम उन अच्छी आदतों को देखते हैं जो हमें अच्छी तरह से संचालित करता है या हमें गुड मैनर्ड या फिर वेल मैनर्ड बनाता है। वेज ऑफ BEING GOOD, अच्छे होने के तरीके अब क्या-क्या हैं, अब हम लोग वो देखते हैं। बीइंग पंक्चुअल, समय का पाबंद होना। We must always be on time, हमें हमेशा समय पर होना चाहिए। We must reach school on time, हमें हमेशा स्कूल समय पर पहुंचना चाहिए। बीइंग पोलाइट, विनम्र रहना, हमें सबों से विनम्र रहना चाहिए। चलिए अब हम इसे देखते हैं। We must talk softly, हमें हमेशा धीरे से यानी विनम्रता से सबसे बात करना चाहिए। We must not shout at people, हमें लोगों पर चिल्लाना नहीं चाहिए। If we do something wrong we must say sorry, अगर हमने कोई गलती की है तो हमें अवश्य सॉरी बोल देना चाहिए, माफ़ी मांग लेनी चाहिए। Whenever we need something from others we must say please, अगर हमें किन्हीं से कुछ चाहिए या हम किसी से भी कुछ मांगते हैं तो हमें प्लीज़ वर्ड का यूज़ करना चाहिए। प्लीज़ मतलब कृपया। On receiving anything from anybody, किसी से भी अगर हमें कुछ मिलता है, जैसे कि बुजुर्ग हमें कुछ भी देते हैं, ब्लेसिंग्स देते हैं, तो हमें thank you बोलना चाहिए, धन्यवाद करना चाहिए।
बीइंग ट्रूथफुल, सच्चा होना। We should always speak the truth, हमें हमेशा सच बोलना चाहिए। रिस्पेक्टिंग एल्डर्स, बड़ों का आदर करना। We should always respect the elders, हमें हमेशा बड़ों का आदर करना चाहिए। We must listen to what they say, हमें उनकी हर एक बात अच्छे से सुननी चाहिए। We should greet them with a smiling face, हमें मुस्कुराते हुए चेहरे से उनका अभिवादन करना चाहिए। बीइंग नीट एंड क्लीन, साफ और स्वच्छ रहना। We must always be neat and clean, हमें हमेशा साफ सुथरा रहना चाहिए। We must not throw waste here and there, हमें इधर उधर कचरा नहीं फेंकना चाहिए। It must only be put in the dustbin, इसे केवल कूड़ेदान में ही डालना है, ठीक है। बीइंग काइंड टू पीपल, लोगों के प्रति दयालु होना। We must be kind to people, हमें हमेशा लोगों के प्रति दयालु होना चाहिए। We must not speak anything evil that hurts other, हमें ऐसी कोई भी बुरी बात नहीं बोलनी चाहिए जिसे दूसरे को तकलीफ हो। We must help people, हमें हमेशा लोगों की मदद करनी चाहिए। बीइंग हैप्पी एंड चीयरफुल, खुश और हंसमुख होना। A smiling face is loved by all, मुस्कुराता हुआ चेहरा सभी को पसंद आता है। We should be cheerful, हमें खुश होना चाहिए। It makes others happy too, यह दूसरों को भी खुश करता है। Let us remember, नीचे कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं जो कि आपको याद रखना है। All of us should be well mannered, हम सभी को अच्छा व्यवहार रखना चाहिए सबों से। We must be punctual, polite, truthful, respectful and kind to people, हमें समय का पाबंद, विनम्र, सच्चा, सम्मानित और लोगों के प्रति दयालु होना चाहिए। ये था बच्चों आपका चैप्टर, इसे आप घर में बैठकर स्टडी कीजिए। Okay, thank you.